Hello students and welcome to Roshi's Education Point. आज हम बात करेंगे मोहक हिंदी व्याकरण कक्षा तीन, पाठ पाँच। पाठ का नाम है संज्ञा। बच्चों, आप सभी जानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति, वस्तु, स्थान, पशु, भाव आदि सभी के कुछ न कुछ नाम अवश्य होते हैं। नाम बताने वाले सभी शब्दों को संज्ञा कहते हैं। ऐसे शब्द जिनसे किसी व्यक्ति का पता चले, किसी वस्तु का, स्थान का या पशु या भाव का पता लगता है, उन्हीं शब्दों को हम संज्ञा कहते हैं। जैसे कि कबूतर, कुतुब मीनार, बस, हंसता हुआ बच्चा। उपरोक्त चारों चित्रों में कबूतर पक्षी का नाम है। उसी तरीके से कुतुब मीनार स्थान का नाम है, बस वस्तु का नाम है और हंसता हुआ बच्चा भाव का नाम है। हिंदी भाषा में ये सभी नाम संज्ञा कहलाते हैं और इन्हीं सबको हम क्या बोल देते हैं? संज्ञा। इसकी परिभाषा देख लेते हैं। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं। अब आ जाते हैं संज्ञा के भेद। विभिन्न व्यक्ति, स्थान, वस्तु, भाव आदि के नामों के आधार पर संज्ञा के तीन भेद होते हैं। पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा है जातिवाचक संज्ञा और तीसरा है भाववाचक संज्ञा। इसमें से जो सबसे पहला है वो है व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब ऐसे शब्द जिसे किसी विशेष व्यक्ति का पता लगे यानी कि इंदिरा गांधी, किसी स्थान का पता लगे यानी कि गंगा, या फिर किसी वस्तु का पता लगे यानी कि हिमालय, ऐसे सारे शब्दों को हम व्यक्तिवाचक संज्ञा में बोलेंगे। इंदिरा गांधी, गंगा और हिमालय व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। इंदिरा गांधी एक व्यक्ति विशेष महिला का नाम है, गंगा एक विशेष नदी का नाम है और हिमालय एक विशेष पहाड़ का नाम है। इनके जैसा कोई दूसरा नहीं है, इसीलिए यह व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। अब इंदिरा गांधी या फिर गंगा या फिर हिमालय, इनके जैसा दुनिया में कोई दूसरा नहीं है, इसीलिए हमने इसे व्यक्तिवाचक संज्ञा बोला है। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा की परिभाषा एक बार हम पढ़ेंगे। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु और स्थान का ज्ञान होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। ऐसे सारे शब्द जिनसे विशेष व्यक्ति, विशेष वस्तु या फिर विशेष स्थान का हमें ज्ञान हो, उन सभी शब्दों को हम व्यक्तिवाचक संज्ञा बोल देते हैं।
जैसे श्री राम, आगरा, रामायण आदि। ये सभी के सभी व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। अब आते हैं जातिवाचक संज्ञा में। कुछ संज्ञा शब्द अपनी पूरी संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं। अब ऐसे शब्द जो कि संपूर्ण इनकी जाति प्रजाति का बोध कराएं तो उन्हें जातिवाचक संज्ञा बोला जाता है। जैसे कि यह विद्यालय है, बाघ राष्ट्रीय पशु है, हिरण दौड़ रहा है। ये सभी के सभी जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण माने गए हैं। विद्यालय, बाघ, हिरण ये तीनों ऐसे शब्द हैं जो संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं। इन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो अब एक बार परिभाषा देख लेते हैं जातिवाचक संज्ञा की। जो संज्ञा शब्द संपूर्ण जाति, समुदाय या वर्ग का बोध कराते हैं उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे बालक, नदी, कॉपी, संतरा, अंगूर, पेड़। ये क्या कर रहे हैं? अपने जैसी पूरी समुदाय या पूरी जाति के बारे में हमें बता रहे हैं, इसीलिए इन्हें हम जातिवाचक संज्ञा के नाम से जानते हैं। फिर आता है हमारा भाववाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी गुण, दोष, दशा, स्थिति, अवस्था आदि भाव का बोध होता है उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे प्रेम, दया, सुंदरता, बुढ़ापा आदि। अब ये सारे वो शब्द हैं जिनसे किसी के गुण के बारे में पता लगता है या फिर दोष के बारे में पता लगता है या फिर उनकी दशा या स्थिति के बारे में पता लगता है, तो ऐसे सारे ही शब्द कहला जाते हैं हमारे भाववाचक संज्ञा। यही था हमारा पाठ। कुछ भी समझ नहीं आया हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।